श्री राम कृपा से, गुरुदेव महाराज के आशीर्वाद से दीपावली ये पुण्य पर्व हम सबको प्राप्त होने जा रहा है। रविवार 27 तारीख को दीपावली का शुभ पर्व है। दीपावली ये जुड़ा हुआ है भगवान श्री रामचंद्र जी महाराज के साथ। तो दीपावली को मनाने का सबसे उत्तम, वास्तव में सर्वोत्तम मार्ग है रघुनाथ जी ने जो जीवन जीने की कला सिखाई, उसको स्मरण करना, उस पर चिंतन करना, विचार करना। यह कथन साधक के अंदर भ्रम और भूल से बाहर हो जाने में सहायक होकर वैरागी बनाता है, जो उस परम धाम तक ले जाने में अतीव आवश्यक है। ये हम सब जानते हैं कि जब भगवान विष्णु ने अवतार लेना था श्री रामचंद्र जी के रूप में, तो सारे लोकों का कार्यारूप ब्रह्मा जी के हाथ में सुचारू रूप से कैसे चले ये संसार। जब यह निर्णय लिया गया कि भगवान इस धरती पर आएंगे, अपना अवतार धारण करेंगे, मनुष्य की देह प्राप्त करेंगे, तो जो इसके नियम है वह उनके ऊपर भी लागू हो जावेंगे। कोई भी नहीं, नियम के बाहर कोई भी नहीं है। इस धरती का नियम है गुरु के बिना ज्ञान नहीं हो सकता। तो ब्रह्मा जी ने शुकदेव, नारद इत्यादि से विचार विमर्श करके यह निर्णय लिया कि वशिष्ठ को इस धरती पर भेजा जाए, जो नक्षत्रों में वास कर रहे हैं, वह देवात्मा अब उनकी आवश्यकता आन पड़ी है। ये रिजर्व फोर्स भगवान के पास जब जब भी जहां आवश्यकता होती है ऐसी दिव्य आत्मा को इस मातलोक में भेजा जाता है। श्री रामचंद्र जी महाराज के जन्म से पूर्व ही, अभी तो महाराज दशरथ का भी जन्म नहीं हुआ था, तब गुरु वशिष्ठ को रघुकुल में गुरु के रूप में भेज दिया गया। वह समय आया जब पांच वर्ष की आयु में भगवान प्रवेश किए तो महाराज दशरथ ने अपने पुत्रों को गुरुकुल में शिक्षा दीक्षा के लिए स्वयं उनको उस स्थान पर भेजा। गुरु शिक्षा प्राप्त करते हुए रघुनाथ जी की बहुत तीव्र बुद्धि, एक बार सुन लेवे वह ज्ञान उनके भीतर बस जावे। बहुत शीघ्र ही वह पूर्ण ज्ञानवंत हो गए बालकाल में ही। तब वार्तालाप किया करते, ज्ञान गोष्ठी होती गुरु वशिष्ठ और श्री रामचंद्र जी के बीच में। ज्ञान भी गुरु से सुना और उसे तुरंत अपना लिया, अपने जीवन में बसा लिया कि मेरा जीवन इस प्रकार से होगा। अब वह ज्ञान गोष्ठी अपने गुरु के साथ बहुत ही मधुर वह पल किस प्रकार से रघुनाथ जी किया करते। एकदा बाकी सभी सुना करते इन दोनों की वार्तालाप। एक बार रघुनाथ जी ने बोला, हे गुरुदेव, हे मुनीश्वर, ये जितने पदार्थ हमें दिखाई देते हैं, इनका नाश एक ना एक दिन अवश्य हो जाना है।
जितने भी पदार्थ दिखाई देते हैं, सदैव रहने वाला कोई भी ना होगा। परंतु मैं किसकी इच्छा करूं, किसका आश्रय करूं, मैं सहायता फिर किसकी लूं, मैं किसके आश्रित को हूं? इन पदार्थों की इच्छा करना तो मूर्खता है, जैसा ज्ञान आपसे मैंने सुन लिया। इन पदार्थों के लिए जिनको यह ज्ञान प्राप्त नहीं हुआ, जिनका भाग्य उदय नहीं हुआ है, इन्हीं पदार्थों को एकत्रित करने में वह अधिक चेष्टा करते हैं, वह अज्ञानी है। ये समस्त पदार्थ, धन, संपत्ति, ये सामग्री, इनमें अज्ञानवश सुखों को ये जान बैठे अज्ञानवश, और अंत में इनसे दुख ही प्राप्त होता है। इनसे जीने का अर्थ कुछ भी सिद्ध नहीं होता। अब बाल अवस्था ऐसी रह गई कि मूर्ता थी, नहीं ज्ञान था। खेलकूद में बाल अवस्था निकल गई, कुछ विचार नहीं रहता किसी प्रकार का भी। बाल्य अवस्था तो निकल गई। जब युवा अवस्था आई तो इतनी मूर्खता विषयों में ही विचरने लगा, उनको ही सेवता रहा। और युवावस्था में मान मोह के मद में मतवाला विकारों में फिरता रहा। वास्तविकता का कुछ भी विचार नहीं आया, मन स्थिर भी नहीं रहा, दीन का दीन रहा युवा अवस्था में, विषय तृष्णा करता रहा। और विषयों की तृष्णा करने वाला कदापि शांति को प्राप्त नहीं करता। हे गुरुदेव, मैं ये पूरी तरह से समझ गया हूं आपसे। हे मुनीश्वर, आपसे ज्ञान प्राप्त हुआ। मृत्यु मानव के निकटतम निवास करती है, उसको मानव भुला देता है, विचार नहीं करता। और इसमें अन्यथा भाव भी नहीं है, ऐसा नहीं कोई भी इससे बचा हुआ है, अन्यथा भाव इसमें नहीं है। जितने भोग हैं वो वास्तव में रोग हैं। जिसको संपदा जानते हैं कि ये मेरी संपत्ति है, वह आपदा है, वह संपत्ति नहीं है। जिसको सत कहते हैं वह वास्तव में असत है। जिन स्त्री पुत्र आदि को मित्र जानते हैं, वह वास्तव में तो अपने प्रारब्ध बंधनों को भुगत रहा है। तू अपने प्रारब्ध तेरे जो इनके साथ लेना देना बकाया पड़ा है, ये तेरा बंधन है। वास्तव में ये संबंध बंधन को भुगत रहा है। इंद्रियां जिनके रस को चखने में मानव लालायत रहता है, वही इसकी शत्रु हैं। इंद्रियां वही इसकी शत्रु है। सब पाप कर्म इंद्रिया रस प्राप्त करने के कारण ही यहीं से आरंभ होते हैं। यह विषय जल तृष्णा की तरह है, विकार है। मन महाचंचल है, सदा अशांत रूप रहता है, इसको तृप्ति तो होती ही नहीं। इसलिए मानव दीनता को प्राप्त करता है। जितने भी पदार्थ सुखमय प्रतीत होते हैं।